इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाएगा देवगुरु बृहस्पति का सभी आठ ग्रहों के साथ युति फल का कैसा प्रभाव रहता है। इस प्रभाव को जानने से पहले आप इतना जान लीजिए, यह प्रभाव तभी शुभ रहेगा जब देवगुरु बृहस्पति या उनके साथ बैठे हुए अन्य ग्रह पर शुभ ग्रह का प्रभाव हो और वह केंद्र भाव में कुंडली के एक चार सात दस में बैठे हों। कुंडली का केंद्र भाव होता है एक चार सात दस, इन भावों में बैठे हों या फिर पांचवें और नौवें भाव में बैठे हों, तो ऐसी स्थिति में देवगुरु बृहस्पति के साथ कोई अन्य शुभ ग्रह हो और उन पर शुभ ग्रह की दृष्टि हो, तो ऐसे में अत्यंत ही शुभ योग बनेगा जातक की कुंडली में और वह जातक को सभी सुख प्रदान करेगा। वैदिक jyotish में देवगुरु बृहस्पति को बेहद ही शुभ ग्रह माना गया है। गुरु को धन, वाणी, संतान, पति, उच्च पद, मंत्र सिद्धि आदि का कारक ग्रह माना गया है। इस वीडियो के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे कि देवगुरु बृहस्पति अन्य ग्रहों के साथ कैसा प्रभाव देते हैं। नमस्कार दोस्तों, Guneshwar Gyan Ganga यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यदि किसी जातक की कुंडली में सूर्य और बृहस्पति की युति हो युति हो तो वो जातक अच्छे दिल वाला होता है, उसकी बुद्धि तीव्र होती है और वह सरकार से लाभ प्राप्त करता है, संतान सुख से युक्त होता है और समाज में मान सम्मान भी उसे मिलता है। यह व्यक्ति काफ़ी तेजस्वी होता है, धन, मान सम्मान, पद, ऐश्वर्य प्राप्त करने वाला होता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और चंद्र की युति हो, ऐसे जातक जिन जातकों की कुंडली में गुरु और चंद्र की युति हो और अच्छी जगह पर हो, कुंडली के केंद्र भावों में हो या त्रिकोण भाव में हो, तो ऐसी स्थिति में जातक की कुंडली में अत्यंत ही शुभ योग कहा जाने वाला गज केसरी नामक योग बनता है, जिसके होने से जातक राजा के समान जीवन यापन करता है। जातक ज्ञानी होता है और वह न्यायप्रिय होता है। उसे समाज में अच्छे कर्मों के लिए याद किया जाता है। ऐसा जातक जो सोचता है वो करके दिखा देता है। ऐसा जातक अत्यंत ही बुद्धिमान भी होता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और बुध की युति हो, किसी जातक की कुंडली में गुरु और बुध की युति हो, और यह शुभ स्थानों में हो तो ऐसे जातक उच्च पद को प्राप्त करने वाले होते हैं, हास्य और अभिनय में रुचि रखने वाले होते हैं और अपनी वाणी लेख से प्रसिद्ध होते हैं। ऐसा जातक उच्च कोटि का ज्योतिषी होता है और अनेक किताबों का लेखक होता है। ऐसा जातक अपनी वाणी, अपनी लेखन क्षमता और हास्य विनोद के लिए भी जाना जाता है। ऐसा जातक अत्यंत ही लुभावना हो सकता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और मंगल की युति हो तो ऐसे जातक जातक पर लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहती है। वह साहसी होता है और ऊर्जावान होता है। ऐसा जातक बड़ा सेना अधिकारी या फिर जासूस हो सकता है। तकनीक तकनीकी रूप से ऐसा जातक दक्ष होता है, लक्ष्य सिद्धि करता है। ऐसा जातक अत्यंत ही ऊर्जावान होता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और शुक्र की युति हो, यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और शुक्र की युति हो तो ऐसे जातक सदैव स्त्री पक्ष से मदद पाते हैं। ऐसे जातकों को स्त्रियों से मदद मिलती है और यह जातक अभिनय और कला में रुचि रखते हैं। ऐसा जातक पुत्र सुख भोगता है और उसे एक से अधिक जगह से धन प्राप्त होता है। ऐसा जातक ऐश्वर्यवान होता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और शनि की युति हो, किसी भी जातक की कुंडली में गुरु और शनि की युति हो तो जातक उपदेशक होता है, वह ज्ञानी होगा और उसे मंत्रों की समझ होगी। वह जा, जातक उच्च पदवी प्राप्त कर सकता है, कुटुंब का सुख और स्थायी संपत्ति का भोग करता है, गूढ़ विद्या को जानने वाला होता है। ऐसा जातक गुप्त विद्याओं का जानकार हो सकता है, तंत्र मंत्र आदि में विशेषज्ञ हो सकता है। यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु और राहु की युति हो तो यह jyotish शास्त्र में इस योग को अशुभ योग माना गया है। इस योग को गुरु चंडाल नामक योग की संज्ञा दी गई है। इस योग को अशुभ योगों की संज्ञा दी गई है। किसी भी जातक की कुंडली में यह युति हो तो जातक गुरु चंडाल दोष नामक योग से पीड़ित होता है। ऐसा जातक जीवन में गलत निर्णय लेकर नुकसान भोगता है, मित्रों से लाभ नहीं होता। अगर शुभ प्रभाव में हो तो जातक राजनीति में उच्च पद प्राप्त करने वाला होता है और वह शत्रुहंता होता है। यदि बृहस्पति और राहु पर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो जाए तो ऐसा जातक उच्च कोटि का राजनीतिज्ञ हो सकता है, शत्रुहंता होता है। शुभ ग्रह की दृष्टि होने पर गुरु और केतु की युति, किसी भी जातक की कुंडली में गुरु और केतु की युति हो तो जातक बेहद भावुक होता है। वो हमेशा दूसरों की मदद करने की सोचता है और साफ दिल का होता है, ईश्वर की सेवा करने वाला होता है, संतों का आदर करने वाला होता है। ऐसा जातक वेद पाठी और ज्योतिषी भी होता है। ऐसा जातक वेदों मंत्रों में अधिक रुचि रखता है और भगवान के अत्यंत करीब ऐसे जातक पाए जाते हैं जिन लोगों की कुंडली में बृहस्पति और केतु की युति होती है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद।